Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा के एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर 11 है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि सुयोंग को कलर ब्लाइंडनेस हो गई थी, इसी के चलते उससे गड़बड़ हो जाती है, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर के टीचर बेक कंपनी छोड़ देती हैं। सुयोंग के कहने से भी वो नहीं रुकती हैं और इस समय सुयोंग बहुत ज़्यादा परेशान और गिल्टी महसूस कर रही थी। खैर अब वो कांगयुन के पास जा करके रिक्वेस्ट करती है कि प्लीज़ अपनी मॉम को समझा करके वो टीचर बेक को वापस ले आए। वो घुटनों की बल तक चली जाती है और उससे कहती है कि मैं सच कह रही हूँ, मुझे इस कलर ब्लाइंडनेस वाली बात के बारे में अभी ही पता चला है। तब कांगयुन कहती है, तुम तो इतनी बड़ी झूठी हो कि पूरी कंपनी जानती है, तो तुम्हारी बात के ऊपर कैसे विश्वास किया जाए। हेल्प तो इसने करनी नहीं थी, ऊपर से सुयोंग को डीमोटिवेट भी कर देती है कि तुम्हारी वजह से किसी ने अपना इतना बड़ा करियर छोड़ दिया, तो तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए थी और कब का तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए था। खैर इधर टीम फाइव के बाकी मेंबर्स भी सुयोंग के लिए परेशान थे और तब टीम लीडर किम सुयोंग से कहते हैं कि तुम कुछ दिन का रेस्ट ले लो। अब सुयोंग जब यहाँ से जाने लगती है तब होंग जिनवू को कॉल करके इन्फॉर्म कर देता है कि वो यहाँ से जा रही है। अब जिनवू सुयोंग के पास जा करके उससे पूछता है क्या तुम्हारे टेस्ट रिजल्ट आ गए। सुयोंग कहती है कि हाँ, ट्रीटमेंट के बाद ये ठीक हो सकता है। जिनवू कहता है फिर तो अच्छा है, तुमने मुझे फालतू में डरा दिया था। सुयोंग का चेहरा उतरा हुआ था। जिनवू उससे माफ़ी मांगता है कि उसने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, आगे से वो कुछ ऐसा नहीं कहेगा। मगर सुयोंग कहती है तुम ठीक थे, मैं इतनी बेशर्म कैसे हो सकती हूँ कि मैं अब भी डिज़ाइनर बनने का सपना देख रही हूँ। वो वहाँ से चली जाती है और जिनवू उसकी इस बात से ही परेशान हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ जीसुंग वो अपनी टीचर जो कि उसकी माँ की तरह है, उनके ना होने पे उन्हें याद कर रहा था। तभी वहाँ जिनवू आकर के जीसुंग को सारा सच बताता है कि सुयोंग को पहले कलर ब्लाइंडनेस की कोई दिक्कत नहीं थी, ये सब कुछ उस कंपटीशन में केमिकल्स के साथ एक्सपेरिमेंट करते हुए हुआ, जो कि वो डायरेक्टर बेक को बचाने के लिए ही कर रही थी। उसकी आंखें दोबारा ठीक हो सकती हैं, मगर अब वो गिल्ट में है और मुझे लगता है कि वो गिव अप करना चाहती है। मैं उसे गिव अप नहीं करने दूंगा और मुझे पूरा यकीन है प्रेसिडेंट आप भी उसे गिव अप नहीं करने देंगे। तो बस अब आगे जीसुंग पहुंच जाता है सुयोंग से बात करने के लिए। वो उससे कहता है डायरेक्टर बेक अगर तुम्हें अपनी जगह देकर के गई हैं, उन्होंने तुम्हारे अंदर कुछ क्वालिटीज़ देखी हैं, तो तुम्हें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए और उनकी दी हुई जगह को संभालना चाहिए। तुम समझ ही गई होगी कि मैं नहीं चाहता कि तुम कंपनी छोड़ो। सुयोंग कहती है मगर फिर भी। जीसुंग कहता है मेरे पास टीचर बेक थी सिर्फ, वो चली गई और अगर अब तुम भी चली जाओगी तो मैं अकेला हो जाऊंगा, इसीलिए तुम्हें वापस आना होगा। अब दूर से ये नाम इन्हें बात करता हुआ सुन लेता है। इधर सुयोंग वो जीसुंग से कहती है मुझे माफ़ कीजिए प्रेसिडेंट, मगर मैं आपके किसी भी काम की नहीं हूँ अब। वो ये कह के चली जाती है। जब जीसुंग यहाँ से जाने लगता है तब ये नाम इसके पीछे भागने लगता है, अरे रुको कहाँ जा रहे हो। खैर यहाँ पे पता चलता है कि ये नाम पूरे टाइम सुयोंग के डैड के कांटेक्ट में था और ये सुयोंग के डैड को इन्फॉर्मेशन देता है कि सुयोंग के पीछे एक नहीं बल्कि दो दो लड़के पड़े हैं, एक जो कि उम्र में छोटा है और दूसरा जो काफ़ी अमीर लग रहा था। खैर यहाँ पे सुयोंग के डैड तो बहुत खुश होते हैं, मगर नाम कहता है मेरे बारे में सोचिए, मेरी शादी करा दीजिए सुयोंग से।
मगर अब अंकल को तो दो दो बढ़िया दामाद के ऑप्शन मिल चुके थे। अब यही वाली बात जा करके वो जिनवू के डैड मिस्टर चोई से डिस्कस करते हैं। अब मिस्टर चोई को तो अपने ही नालायक बेटे की चिंता हो जाती है कि ये किससे शादी करेगा। और फिर वो बिना सोचे समझे होंग के यहाँ पे पहुंच जाते हैं। होंग तो घबरा ही जाता है उन्हें देख करके, क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी ही कुछ ऐसी है। अब जब जिनवू घर वापस लौट के आता है तो देख करके अपने डैड को डर ही जाता है कि ये यहाँ क्या कर रहे हैं। तब उसके डैड कहते हैं, एक लौता बेटा है और वो भी नालायकों की तरह घर लौट के नहीं आ रहा है। मुझे इस वीकेंड पे उस लड़की से मिलना है और कुछ नहीं पता। मगर जिनवू कहता है, क्या मैंने घर से निकलने के बाद आपसे एक भी पैसा मांगा है? आप मुझ पे ऐसी दादागिरी नहीं कर सकते हैं। तब अंकल कहते हैं, रुक नालायक, तुझे अभी बताता हूँ। होंग कहता है, इसे रोक दीजिए, ये बहुत महंगे हैं। तब अंकल तो कहते हैं, चल बाजू हट। बेचारा नीचे गिर के ऐसे देखता है, मेरा क्या कसूर। दूसरी तरफ सुयोंग की मॉम जब उससे बात कर रही थी तो उनके मुँह से गलती से उसी वीडियो के बारे में निकल जाता है जो कि कांग युन ने प्रिपेयर कराई थी। अब सुयोंग इस वीडियो का पूरा मैटर जूही से जानती है और उसे पता चलता है कि कांग युन कितनी बड़ी प्लानिंग कर रही थी उसके खिलाफ। अब सुयोंग सारी चीज़ें दोबारा से याद करने लगती है और उसे समझ में आता है कि कांग युन को पता था कि वो कलर ब्लाइंड हो चुकी है, मगर फिर भी उसने उस प्रोडक्शन को नहीं रोका और ये इतनी बड़ी गलती होने दी। खैर वही नेक्स्ट डे कंपनी में एक कंपटीशन अनाउंस होता है। एक टॉप की एक्ट्रेस जेसिला रेड कारपेट पे पहनने के लिए ड्रेस इन्हीं लोगों से डिजाइन कराना चाह रही थी और ऑप्शंस के लिए उसने कंपटीशन अनाउंस किया था। कांग युन को तो ऐसे ही लग रहा था कि अब तो सिर्फ वही है कंपटीशन में, मगर सुयोंग वो भी इस कंपटीशन के बारे में देख लेती है। आगे कांग युन उससे कहती है, वो तो तुम दोबारा से मुंह उठा करके यहाँ पे आ गई। तब सुयोंग कहती है, मिस कांग युन मुझे तुमसे बात करनी है। अब सुयोंग उससे पूरी बात करती है कि शुरुआत से तुम्हें मेरी एज के बारे में सच्चाई पता थी और तो और तुम इस बार भी जानती थी कि मुझे कलर ब्लाइंडनेस हो चुकी है मेरे जानने से पहले, फिर भी तुमने मुझे नहीं रोका। अब कांग युन भी अपना असली चेहरा उसे दिखाने लगती है और उससे बोलती है, असल में झूठी तो तुम हो, इसमें मेरी क्या गलती। सुयोंग कहती है, अगर मेरे तक रहता तो ठीक था, लेकिन इसमें तुमने मेरी माँ को हर्ट करने की कोशिश की है और डायरेक्टर बेक को नुकसान पहुंचाया है, तो अब मैं तुम्हें सबक सिखा करके रहूंगी, मैं तुम्हें कंपटीशन में हरा के दिखाऊंगी। कांग युन कहती है, तो एक कलर ब्लाइंड डिजाइनर मुझे हराने की बात कर रही है, क्या तुम मेरी ड्रेस का कलर पहचान भी सकती हो कि ये कौन से कलर की है? वो वहां से जाने लगती है, मगर सुयोंग कहती है, देखते हैं कि कौन जीतता है ये कंपटीशन। तो अब सुयोंग वो जाकर के जीसुंग से परमिशन मांगती है डिजाइन करने की। जीसुंग कहता है, तुम इस हालत में डिजाइन कैसे करोगी? सुयोंग उसे सब बताती है कि वो ये सब कुछ अपनी टीचर के खोए हुए सम्मान को वापस लाने के लिए करना चाहती है। सुयोंग कहती है, मैं सच में इस बार आपका कोई नुकसान नहीं कराऊंगी, मुझ पे एक बार यकीन करके देखिए। तभी जीसुंग उसका कॉन्फिडेंस देख करके उसे परमिशन दे देता है। तो अब आगे सुयोंग जब अपनी डिजाइन टीम में वापस लौटती है तब ये लोग इसे देख के हैरान होते हैं। सुयोंग कहती है कि वो अकेले ही कंपटीशन में पार्ट लेना चाहती है। और कहती है, मगर ये कैसे करोगी दीदी? तब आज अचानक से होंग के मुंह से अच्छे शब्द निकलते हैं कि तुम ये कर सकती हो। खैर आगे सुयोंग देखती है कि जिनवू कैसे प्रैक्टिस कर रहा है उसे फोन करने से पहले। उसे रियलाइज होता है कि जिनवू उसकी कितनी परवाह करता है। अब जब जिनवू का कॉल आता है तो वो ऐसी दबी आवाज में उठाती है कि अभी मैं बात नहीं कर सकती। जिनवू फिर भी उसे चेयरअप करने की कोशिश करता है।
वो सुयोंग से कहता है, तुम यहाँ पे आती तो बहुत अच्छा लगता। सुयोंग फ़ोन कट कर देती है। जिनवू परेशान हो जाता है और अचानक से सुयोंग उसके पीछे आ जाती है तो वो घबरा ही जाता है कि तुमने तो मुझे डरा ही दिया। सुयोंग कहती है, तुम्हें इतनी चिंता थी? जिनवू कहते हैं, ऑफकोर्स मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ तो चिंता तो होगी ही, तुम ठीक तो हो ना? सुयोंग कहती है, हाँ इतना चिंता करने वाला बॉयफ्रेंड है तो मैं ठीक हूँ। अब जिनवू तो ये बॉयफ्रेंड वर्ड सुन करके ही कुछ ज़्यादा ही खुश हो जाता है और फिर सुयोंग से कहता है, हाँ अब से मेरी आंखें तुम्हारी आंखें हैं, तुम जब चाहोगी तब मैं तुम्हें दे दूंगा। तो अब आगे सुयोंग जब देर रात तक काम कर रही थी तब जिनवू आकर के उसकी मदद करने लगता है। वो एक्चुअली में उसकी आंखें बनने का काम कर रहा था, मगर ये काम करते करते वो इन ब्यूटीफुल ड्रेसेस में ही सुयोंग को इमेजिन करने लगता है। तब सुयोंग कहती है, तुम्हारे दिमाग में जो भी चल रहा है उसे साइड रखो, ये ड्रेस मैं नहीं चेसिला पहनने वाली है। खैर आगे जिनवू वो सुयोंग की कलर पहचानने में मदद करने लगता है, उसे बता करके कि ये कलर कैसा दिखता है। फाइनली सुयोंग जिनवू की मदद से एक बहुत ही अच्छा डिजाइन बना करके सबमिट करती है। जबकि कांगयुन सच में एक नंबर की चीटर है, वो डायरेक्टली चेसिला को कॉल करके उसकी पसंद नापसंद पूछ रही थी। फर्स्ट राउंड का रिजल्ट लगा दिया जाता है जिसमें सुयोंग, कांगयुन और बची हुई टीम फाइव बी थी। खैर कांगयुन यहाँ सुयोंग से बोलती है, जी भर के इस लिस्ट को देख लो क्योंकि आखिरी बार तुम्हारा नाम इस लिस्ट में आया है, अगली बार यहाँ सिर्फ मेरा नाम होगा। वो ये क्या करके जाने लगती है। तब सुयोंग कहती है, जी भर के तो तुम्हें इस लिस्ट को देख लेना चाहिए क्योंकि ये आखिरी बार है कि तुम्हारा नाम इस लिस्ट में है। खैर सुयोंग यहाँ कॉन्फिडेंटली कांगयुन के खिलाफ खड़ी थी। तो अब आगे जब जिनवू सुयोंग को कॉन्ग्रेचुलेशंस कहने के लिए जाता है तब वो उससे कहता है कि दोबारा से मुझे बॉयफ्रेंड बुलाओ ना। अब यहाँ ये दोनों एक दूसरे को गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बुलाने लगते हैं और अलग ही शर्माने लगते हैं। तो अब नेक्स्ट राउंड में इन लोगों को प्रेजेंटेशन देने के लिए चेसिला के सामने जाना था। चेसिला पहले से ही कांगयुन की पर्सनैलिटी वगैरह से इम्प्रेस्ड थी, इसलिए उसे उसकी प्रेजेंटेशन भी पसंद आती है। मगर सुयोंग के टाइम पे वो उसकी बेइज्जती करते हुए कहती है, क्या तुम डिजाइनर हो? तुम्हारे खुद के कपड़े तो डिजाइन किए हुए लग नहीं रहे। खैर सुयोंग इससे बिल्कुल भी नहीं घबराती है और वो अपनी प्रेजेंटेशन कॉन्फिडेंटली देती है। उसने एक बहुत ही प्यारा रेड कलर चुना था। चेसिला कहती है, पहली बार डिजाइन कर रही हो क्या? रेड कारपेट पे रेड कलर नहीं पहनते हैं। सुयोंग कहती है, मगर हर कोई रेड कलर पहनना चाहता है क्योंकि वो उसमें खूबसूरत दिखता है और मैं वादा करती हूँ कि मैं आपको खूबसूरत दिखा करके रहूंगी। यहाँ साफ समझ में आ रहा था कि चेसिला को भी सुयोंग का आइडिया बहुत पसंद आया है। तब वो उसे कहती है, ठीक है सैंपल रेडी होने दो, उसके बाद डिसाइड करूंगी। मगर कांगयुन समझ गई थी कि सुयोंग ने चेसिला को इम्प्रेस किया है और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। तो वहीं सुयोंग अपनी ड्रेस की प्रिपरेशन में लग जाती है। तब अचानक से आज इतने साल बाद उसे उसके डैड का कॉल आता है और तब वो अपने डैड से मिलने के लिए जाती है, वो भी जिनवू की फैमिली रेस्टोरेंट में। सुयोंग उसके डैड से कहती है, आप इतने सालों से कहाँ छुपे हुए थे, क्या आपकी तबीयत तो ठीक है? तब उसके डैड कहते हैं, हाँ मैं ठीक हूँ, बस मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं था तुम लोगों के सामने आने का। वो सुयोंग से कहते हैं कि इस वाली बात को अभी किसी को मत बताना। खैर यहाँ सुयोंग की मुलाकात जिनवू के डैड से भी होती है। मिस्टर चोई को सुयोंग अच्छी लगती है। खैर सुयोंग यहाँ से चली जाती है। अब मिस्टर चोई कहते हैं, मुझे भी जाकर के जिनवू की गर्लफ्रेंड से अब मिलना ही होगा। और फिर वो होंग के पास पहुंच जाते हैं कि मुझे अभी उस लड़की से मिलवा वरना मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अब बेचारा जिनवू के डैड से डर ही जाता है और फिर सुयोंग के पास जाकर के कहता है, जरा थोड़ी देर नीचे चलोगी, कोई तुमसे मिलने के लिए आया है।
अब जब सुयोंग वहाँ जाती है तब वो अंकल को देख करके कहती है कि आप मुझसे यहाँ मिलने के लिए क्यों आए हैं? तब अंकल कहते हैं, क्या तुम डिज़ाइन टीम फाइव से हो? तुम जिन जिनवू को जानती हो? अंकल तो बिल्कुल हैरान ही रह जाते हैं कि ये जिनवू की गर्लफ्रेंड है। अब वो उससे पूछते हैं कि तुम जिनवू से कितने साल बड़ी हो? सुयोंग कुछ जवाब दे उससे पहले अंकल कहते हैं, नहीं, मैं इस रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। जिनवू मेरा एक लौता बेटा है, भले ही तुम दिल की कितनी अच्छी हो, मैं तुम्हें जिनवू के साथ नहीं देख सकता। वो सुयोंग और जिनवू के रिश्ते को रिजेक्ट करके वहां से चले जाते हैं। खैर इस सब से सुयोंग परेशान हो जाती है। तभी होंग उसे समझाने लगता है और उसके रिश्ते को लेकर के एडवाइस देने लगता है। तो सुयोंग कहती है कि ये मेरे और जिनवू का मैटर है, मैं इसे खुद ही सॉल्व कर लूंगी। अब आगे जिनवू वो तो फिर से गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाले मोड में था। सुयोंग से बात करते वक्त कुछ ज़्यादा ही खुश था। तब सुयोंग कुछ सोच के उससे कहती है कि तीन दिन बाद हम मूवी डेट पे चलेंगे। जिनवू तो बहुत खुश हो जाता है, मगर शायद सुयोंग का इसके पीछे कोई मोटिव था। तो वहीं इधर नारा वो इन दोनों को जब साथ में देखती है तो उसका दिल टूट ही जाता है कि अब तो कोई चांस बचा ही नहीं है। बेचारी गम में होंग के साथ ही हैंग आउट करने के लिए चली जाती है। अब नेक्स्ट डे जिनवू को इन दोनों के बीच में कुछ गड़बड़ लग रही थी। वो इन दोनों से पूछता है, जरूर तुम दोनों के बीच में कुछ चल रहा है, और दोनों घबरा ही जाते हैं। और जिनवू तो उन्हें टीज करते हुए यहाँ से ही निकल गया था। खैर आगे कांगयुन वो पूरे तरीके से सुयोंग को डीमोटिवेट करने की कोशिश कर रही थी, मगर सुयोंग वो कॉन्फिडेंट थी क्योंकि जिनवू जो उसके साथ था। खैर सिर्फ जिनवू नहीं बल्कि जीसुंग भी सुयोंग को सपोर्ट कर रहा था। इसीलिए जब सुयोंग काम कर रही थी तब वो उसके पास आकर के उसे यूनी की ड्रेस दिखा करके उसे मोटिवेट करने की कोशिश कर रहा था। खैर जब वो यहाँ से जा रहा था तब सुयोंग को जिनवू का कॉल आता है और जीसुंग सुयोंग को जिनवू से बात करता हुआ सुन लेता है। अब जब वो बाहर निकलता है तो कॉरिडोर में जिनवू खड़ा हुआ था सुयोंग के इंतजार में। अब जिनवू ने देख लिया था जीसुंग को, इसीलिए वो जानबूझ करके सुयोंग से बार बार फोन पे कहने लगता है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड तुम्हारा इंतजार कर रहा है, तो अच्छे से अपना वर्क कंप्लीट कर लो। मगर जीसुंग भी जिनवू को टीज करने का मौका नहीं छोड़ता। वो जिनवू के पास जाकर के कहता है, मुझे लगता है तुम्हारा काम हो चुका है। मुझे वो एम्प्लॉयज बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो ओवर टाइम के नाम पे कंपनी में ऐसे ही रुक जाते हैं और कुछ काम नहीं करते, तो तुम्हें घर जाना चाहिए। जिनवू कहता है, मुझे कोई ओवर टाइम नहीं चाहिए। खैर जीसुंग वो तो बिना कुछ बोले यहाँ से जाने लगता है और जिनवू से पीछे से चिढ़ाने लगता है। तभी जीसुंग उसे घूर के देखता है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।